Welcome to Rasu T Rasu teach YouTube channel. आज हम जानेंगे सरीसृप या रेप्टीलिया के बारे में। ये जंतु किसके हैं? ये सरीसृप वर्ग के जंतु हैं या इस वर्ग को Reptilia भी कहते हैं। इनके बारे में जानेंगे सामान्य लक्षण क्या होते हैं। तो ये मुख्यतः स्थलीय होते हैं। ये कैसे जंतु हैं? ये मुख्यतः स्थलीय जंतु हैं, यानी एक ही स्थान पर ज़्यादातर रहते हैं और ये स्थलीय जंतु होते हैं। त्वचा के बारे में अगर बात करें तो इनकी त्वचा शुष्क एवं खुरदरी होती है। कैसी होती है? आपने कभी कछुआ, मगरमच्छ या फिर घड़ियाल देखा होगा तो आपको पता होगा कि इनकी त्वचा शुष्क तथा खुरदरी होती है। इन पर हार्नी शल्कों का बना अंतः कंकाल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? इन पर जो अंतः कंकाल होता है वो हार्नी शल्कों का बना हुआ होता है। और तापमान की बात करें तो ये असमतापी जंतु हैं, यानी कि शीत रुधिर जंतु हैं। इनमें दो जोड़ी पाद पाए जाते हैं जिनमें पांच पांच पंजेदार उंगलियां पाई जाती हैं। इनमें कितने पाद पाए जाते हैं, कितने पैर पाए जाते हैं? दो जोड़ी। दो जोड़ी पश्चपाद होते हैं, दो जोड़ी अग्रपाद हो, पाद होते हैं। इसी तरह से आप देख सकते हैं। और ये असमतापी जंतु हैं, यानी कि ठंडी में भी रह लेते हैं और गर्मी के हिसाब से इनका शरीर का तापमान उसी प्रकार से परिवर्तित हो जाता है। और इनका शरीर सिर, धड़ एवं पुच्छ में विभाजित रहता है। इनका शरीर कैसे विभाजित रहता है? सिर में, धड़ में एवं पुच्छ में। सिर में, धड़ में एवं पुच्छ में, इसी प्रकार से इनका शरीर विभाजित रहता है। पांचवा लक्षण है श्वसन फेफड़ों द्वारा होता है। सरीसृप के जंतु श्वसन कैसे करते हैं? फेफड़ों द्वारा श्वसन करते हैं तथा ग्रसनी क्लोम दरारें केवल भ्रूण अवस्था में ही पाई जाती हैं। इनमें जो ग्रसनी क्लोम दरारें होती हैं वे केवल भ्रूण अवस्था में जब ये रहते हैं तभी पाई जाती हैं, उसके बाद नहीं पाई जाती हैं। छठवां लक्षण है हृदय आंशिक रूप से चार वेश्म में विभाजित रहता है। इनका हृदय चार वेश्मी होता है। किसका हृदय चार वेश्मी होता है? सरीसृप वर्ग के जंतुओं का। और जनन छिद्र एवं गुदा एक ही छिद्र द्वारा शरीर से बाहर खुलते हैं, यानी कि ये जिधर से जनन करते हैं, प्रजलन प्रचलन कर प्रजनन करते हैं, उसी छिद्र से ये मल निकास भी करते हैं, यानी कि इनका जनन छिद्र एवं गुदा एक ही छिद्र द्वारा शरीर से बाहर खुलता है। और अगर बात करें ये अंडज हैं या फिर कैसे हैं, तो मादाएं अंडा देती हैं। इनके जो मादा होती हैं कछुआ, पायथन, घड़ियाल, और मगरमच्छ, इनके जो मादाएँ होती हैं वो अंडा देती हैं। अंडे बड़े आकार के होते हैं, पीत युक्त होते हैं, कठोर कैल्शियम के बने हुए होते हैं। कैसे बने होते हैं? कठोर कैल्शियम के बने हुए होते हैं, कवच या खोल से ढके रहते हैं। जो कठोर कैल्शियम होता है उसके कवच या खोल से ढके हुए रहते हैं। और इनका एक लक्षण है, जीवन वृत्त में लार्वा अवस्था नहीं पाई जाती, यानी कि बहुत से जीव होते हैं जो पहले लार्वा की तरह होते हैं लेकिन इनमें लार्वा अवस्था नहीं पाई जाती है। तो सरीसृप वर्ग के कुछ उदाहरण यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कछुआ हो गया, घड़ियाल हो गया, मगरमच्छ, पाइथन, कीलोन आदि बहुत सारे होते हैं। अगर हम बात करें कछुआ के बारे में तो ये कछुआ का चित्र बना हुआ है। इसकी ये कछुआ का सिर है, ये आंखें हैं, ये इसके अग्रपाद हैं तथा ये पाद जाल हैं। कौन से जाल हैं? पाद जाल हैं। ये इसके पश्चपाद हैं, यानी कि पिछले पैर हैं। ये इसके पाद जाल हैं, पिछले पैर में बने हुए जाल हैं। ये इसकी पूंछ है, ये इसका कैरापेस है। यहाँ पर एक नई जानकारी आपको मिली कि कछुए के ऊपर जो ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ खोल होता है मजबूत सा, इसे कैरापेस कहते हैं। अब कभी अगर प्रश्न आ जाए कैरापेस किसे कहते हैं तो आप बड़ी आसानी से बता देंगे कि जो कछुए के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का मजबूत खोल चढ़ा होता है उसे कैरापेस कहते हैं। अब हम बात करेंगे पाइथन के बारे में तो पाइथन का सिर, आंखें, ये इसका धड़ और ये इसका पूंछ इस प्रकार से होता है। घड़ियाल होता है, ये घड़ियाल के यहाँ पर शल्क निकले हुए होते हैं, ये इसकी हारनी ढाल है। क्या है? ये घड़ियाल की हारनी ढाल है, ये पूंछ है, ये नेत्र है, ये सिर है, ये मुख है, ये जबड़े हैं, ये अगले पैर हैं और ये पिछले पैर हैं। मगरमच्छ के बारे में बात करें तो इसका हारनी ढाल यहाँ पर होता है, इसका हारनी ढाल यहाँ पर होता है। इन दोनों की बनावट लगभग लगभग मिलती जुलती रहती है। ये इसका मुख है, ये जबड़े हैं, ये आंखें हैं, ये अगले पैर हैं, ये पिछले पैर हैं जो कि झिल्लीदार होते हैं। ये इसकी पूंछ है। तो आपको सरीसृप जंतुओं के बारे में जानकारी कैसी लगी? कछुआ, पाइथन, घड़ियाल और मगरमच्छ के शरीर के बनावट के बारे में जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स, शुक्रिया, धन्यवाद।